Hello my peaceful souls, आज बहुत दिन बाद मैं आपके लिए लेके आ गई हूँ पाँच DIY and that too very simple. आपकी रिक्वेस्ट के बाद मुझे लगा मुझे आपके लिए सुपर सिंपल DIY ले आने चाहिए। अगर आप भी हो जिसके पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है and you want to invest थोड़ा सा your time on DIYs, तो चलिए आज मैं आपको वही दिखाने वाली हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल आता है ये छोटे से फ्रूट बॉक्स का DIY जो कि मैं लोकल मार्केट से मुफ्त का ले आई थी। And after that I need one sand paper जो कि आपको नॉर्मल किसी भी कारपेंटर शॉप से मिल जाएगा। सो, ये थोड़ा सा ना हार्ड होता है बाहर से, तो what I did, मुझे नहीं पता भाई नंबर क्या है इनका, रिग मार्क बोलते हैं इसे सैंड पेपर को, तो मुझे नहीं पता मैंने कौन सा नंबर यूज़ किया। To be very honest I am not professional at all, मैं भी आपकी तरह हूँ, <laughs> सीख सीख के थोड़ा बहुत पता चल जाता है, तो it's okay. सो इसको हम सबसे पहले ना सरफेस को बहुत ही सॉफ्ट कर देंगे, मतलब सरफेस को कर देंगे एकदम क्लीन। एंड उसके बाद आता है मेरा क्विक वाला जुगाड़ जो कि है एक स्प्रे पेंट। ये वाला स्प्रे पेंट मैंने नॉर्मल शॉप से लिया था एंड ये है कुछ ग्रे कलर का if I am not wrong, या ब्लैकिश में आता है, नो सॉरी ग्रे है। एंड इसको अगर आप चाहें तो पेंट कर सकते हैं, अगर आपके पास बहुत सारा टाइम है तो आप आराम से कर सकते हैं, बट मेरे पास टाइम नहीं था तो मैंने इसे स्प्रे पेंट करना <laughs> बेहतर समझा। एंड इसके बाद ना आप अपने अकॉर्डिंग इसको क्या कर सकते हैं, कोट्स कर सकते हैं। आपको एक कोट करना है, आपको दो कोट करना है। एंड इसके बाद जो मेरे पास ये छोटे से जो होते हैं ना, what we call it, लकड़ी के curtain rods I can say, ये मेरे इन लॉज के घर में पड़े थे, तो I was like इनका तो भाई बहुत ज़्यादा मैं यूज़ कर सकती हूँ, तो मैं कुछ ले आई थी वहाँ से। एंड इनको भी अब मैंने क्या किया, स्प्रे पेंट कर दिया है। एंड इसके बाद अब आता है ये स्टेंसिल जो कि I think मैंने इस इट्सी बिट्सी स्टोर से लिया था। मतलब जो आप करना चाहो आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। एंड यहाँ पर हम यूज़ करेंगे chalk paint and and spatula. अब यहाँ पर अगर आपके पास वाइट सीमेंट पड़ा हो घर में तो आप इसमें थोड़ा सा चॉक पेंट में मिक्स कर मिक्स कर दोगे ना तो वो सही रहेगा। बट मेरे पास सिर्फ चॉक पेंट था, थोड़ा ज़्यादा अच्छा नहीं आया, थोड़ा क्या ज़्यादा अच्छा नहीं आया ये जो मैं टेक्सचर चाहती थी। बट अगर इसके जगह मेरे पास थोड़ा सा वाइट सीमेंट होता तो डेफिनेटली ये बहुत अच्छा आता। बट it's okay, मैंने फिर भी ट्राई किया, जो भी होगा मेरे को लगा कि चलो कुछ तो इसका बनाते ही हैं। सो ये DIY बहुत ही प्यारा बनने वाला है। ये सारे DIY मैं आपको kitchen के लिए दिखा रही हूँ, पर आप कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं। पर जो लास्ट में आउटकम आएगा ना इसका, वो काफ़ी अच्छा है, मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगा। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमें चाहिए फेविकॉल्स। अब इन रॉड्स का हम बना देंगे लेग्स। एंड जो फेविकॉल वुड के लिए यूज़ होता है वो होता है एस एच वाला। आपको आराम से सस्ता कारपेंटर की किसी भी शॉप में मिल जाएगा। अगर आपको वुड को स्टिक करना है तो डेफिनेटली आप इसको ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही सस्ता होता है एंड टिकाऊ भी होता है। यहाँ पर मैंने टू लेग्स यूज़ की, बट बाद में मुझे पता चला यहाँ थ्री लेग्स लगाने की मुझे ज़रूरत है क्योंकि ये स्टैंड नहीं कर पा रहा था। And here comes the outcome. इसको आप अपने गार्डन में यूज़ कर सकते हैं, अपनी बालकनी में यूज़ कर सकते हैं, या फिर मेरी तरह अगर कुछ स्टोर करना है कुछ फैंसी सा तो आप वैसा भी कर सकते हैं। I hope आपको ये वाला DIY पसंद आया। बहुत सिंपल है एंड आप पीछे देख सकते हैं मैंने एक और लेग लगा दी है क्योंकि ये ना बहुत ही ज़्यादा हिल रहा था। तो बस प्रैक्टिस कर कर के मैं सीख रही हूँ because I don't want to show you, जैसा कि मैं हमेशा बोलती हूँ कि फुल परफेक्ट फाइन DIY, क्योंकि मुझसे कभी भी परफेक्ट फाइन DIY बनते ही नहीं है। एंड वो क्लिप्स मैं डेफिनेटली आपको दिखाना चाहती हूँ जिसमें मैंने ब्लंडर किए हैं। मैं काफ़ी टाइम से ना टी शुगर का कंटेनर बनाने का मन था, या फिर आप इनको किसी और चीज़ के लिए भी यूज़ करते हैं, जैसे बिस्किट, नमकीन्स के लिए, सॉरी not नमकीन्स, नमकीन। तो यहाँ पर मैं ये स्टिकर निकाल दूंगी और ये बहुत ही ईजी है। अब आप पे डिपेंड करता है कि आपके पास कितना टाइम है, उसके अकॉर्डिंग आप इसे पेंट कर सकते हैं, इसमें बहुत सारी चित्रकारियाँ कर सकते हैं। बट एज़ you know आजकल बच्चों की ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं एंड इस चीज़ों के लिए, इन चीज़ों के लिए टाइम निकालना मेरे लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। बट फिर भी मैं ट्राई करती हूँ कि मैं आपके लिए ना टाइम निकाल के ये सारी चीज़ें लेके आऊँ। एंड अगर आपको पसंद आती है तो please do consider like, share and subscribe. इससे मुझे ना बहुत सारा मोटिवेशन मिलता है। एंड आपके कमेंट्स पढ़ के तो बस मुझे लगता है कि मैं वीडियोस बनाती ही रहूँ, बट थोड़ा सा टाइम की कमी पड़ जाती है। सो यहाँ पर मैंने ऊपर लगा दिया मास्किंग टेप एंड अब हम इसे करेंगे स्प्रे पेंट। अब यहाँ पर मैं ब्लैक स्प्रे पेंट यूज़ कर रही हूँ, जो कि आपको आराम से ऑनलाइन भी मिल जाएगा, जो कि आपको का आराम से किसी भी पेंट शॉप में मिल जाएगा। बहुत ईजी होता है एंड आप मेरी तरह ऐसे काम मत करिएगा जल्दी के चक्कर में, ऑलवेज ऑलवेज वेयर ग्लव्स। तो यहाँ पर ये बहुत ही किफ़ायती चीज़ें मैं आपको दिखा रही हूँ, इसमें बहुत ज़्यादा पैसे मेरे खर्च नहीं हुए। अब यहाँ पर ये नॉब्स मेरे पास पुराने पड़े थे, आप कोई भी नॉब्स ले सकते हैं एंड कुछ इस टाइप से स्टिक कर सकते हैं। अगर आप ऊपर चाहते हैं कि कैप में भी आपको कुछ कलर चाहिए तो definitely you can try that as well. As you can see baby के साथ ये सब करना is more than impossible. So यहाँ पर आप देख सकते हैं अब ये सूख चुका है। सबसे अच्छी बात होती है ना, ये पेंट बहुत जल्दी सूख जाते हैं, ये जो स्प्रे पेंट होते हैं, तो इसलिए मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। एंड यहाँ से अब हम ये निकाल देंगे masking tape and we are good to go. अब यहाँ पर मुझे थोड़ा सा ये सूना सूना लग रहा था तो I was like थोड़ा सा इधर टेप लगा देते हैं। एंड टेप आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो थोड़ी सी पेंटिंग कर सकते हैं, but as I told you कि थोड़ा सा मुझे ना इन चीज़ों को टाइम कम देना था एंड मुझे ऐसा कुछ लाना था DIY जो बहुत ही क्विकली हो जाए। अब ये कुछ इस टाइप से बन चुके हैं। अब मेरे को थोड़ा सा था ना कि इसमें थोड़ी सी भाई चित्रकारी करना बहुत ज़रूरी है। अब मैं लिटिल बर्ड से ना ये स्टेंसिल लेके आई थी, बहुत पुराना है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाता DIY के लिए, तो I was like चलिए आज तो इसे यूज़ कर ही लेते हैं। सो यहाँ पर नीचे मैं थोड़ा सा इसको ना आपको डिज़ाइन बना के दिखा देती हूँ। बहुत ही ईजी मैंने इसमें तरीका यूज़ किया है। यहाँ पर मुझे कुछ कलर्स मिले थे and these colours are very very nice, तो मुझे लगा चलिए इन्हीं को इस टाइप से कुछ फिल कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो कुछ अलग टाइप से भी फिल कर सकते हैं। That as I told you that totally depends on your creativity. आप कैसे अपना DIY चाहते हैं, आप कैसे उसे बनाना चाहते हैं, वो सब आप पे डिपेंड करता है। पर ये इतने सिंपल है ना कि मुझे ज़्यादा टाइम तो इनमें लगा नहीं। अगर आप एक एक DIY बनाएंगे I think आपको, अ, half an hour and forty five minute से ज़्यादा कुछ ज़्यादा लगने वाला नहीं है। तो डेफिनेटली ट्राई करिएगा एंड इंस्टाग्राम में डेफिनेटली मुझे ट्रैक करिएगा सो that मुझे अच्छा लगे एंड मैं मोटिवेशन थोड़ा सा मुझे मिल जाए कि हाँ मैं आपके लिए कुछ और भी लेके आऊँ। या आप में से बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि आपको मिनी व्लॉग देखना बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैं डेफिनेटली आपके लिए मिनी व्लॉग्स भी लेके आऊँगी। मेरी डेली रूटीन का अगर आप देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर। एंड here we go, हो गया हमारा ये छिटपुट सा DIY ready. I hope आपको पसंद आया हो, जिसमें मैंने बहुत ज़्यादा तामझाम तो किया नहीं, बट हाँ डेफिनेटली अगर आप इसको कहीं पर रखते हैं ना तो ये प्यारे तो बहुत लगने वाले हैं। अपने, अ, शुगर, अपनी टी या फिर नमकीन बिस्किट इसमें कुछ भी रख सकते हैं। एंड ये देखने में तो इतने बुरे नहीं लग रहे। एंड या लास्ट में आप कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली बताइएगा कि आपको कौन सा DIY सबसे ज़्यादा पसंद आया। अब ये पता नहीं कब से मेरे पास कंस्ट्रक्शन के टाइम से वुडन प्लैंक्स पड़े हुए थे एंड I was like चलिए आज तो इसे यूज़ कर ही लेते हैं। एंड ये DIY by the way मैंने एक दिन में नहीं बनाए, आ, दो तीन दिन में बनाए, क्योंकि एज I told you बच्चों की छुट्टी अगर चल रही हो तो आप कुछ भी इन वन गो नहीं कर सकते, आपको बहुत सारी चीज़ें मैनेज करनी पड़ती हैं एंड उसके साथ ये DIY करना is more than impossible. So यहाँ पर मैं कट कर रही हूँ इसको। पहले मैंने नॉर्मल कारपेंटर से जो I can say this ये आरी ली थी उससे कर रही थी, but it was not working the way I wanted. तो अब यहाँ पर मैंने ये वाली यूज़ की। अब हम इसके ऊपर चॉक पेंट लगा देंगे। जितनी चीज़ें अगर मुझे ऑनलाइन मिली ना मैं सबके सब लिंक आपको दे दूँगी, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। अब यहाँ पर चॉक पेंट मुझे इसलिए अच्छे लगते हैं, थोड़ी सी ना रस्टिक फिनिशिंग देते हैं जो कि बहुत ही अच्छी लगती है आपके DIY में। अब यहाँ पर मैं जो ये यूज़ कर रही हूँ ये एक टाइप की शीट है जो स्टिक, स्टिक ऑन हो सकती है, आपको बस इसको पील ऑफ करना होता है और आप इसको आराम से कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं और ये मुझे बहुत सही लगी। अब इसके बाद पीछे के लिए ना मैंने Know what will call it, hanger क्या जो भी आप बोल सकते हैं, स्टॉपर जो भी मैंने लगाया, please do let me know, मैं थोड़ा भूल जाती हूँ, I am sorry for that. तो अब अगर मैं जो मैंने इसको स्टिक किया है ना फेविकॉल के साथ, आपको नहीं करना है, आपको करना है इसको ड्रिल। एंड इसके बाद आपने ये वाला मेरे बालकनी में बहुत ही देखा होगा शो पीस, बहुत ज़्यादा पुराना हो गया था, तो I was like मैं इसका कुछ यूज़ करती हूँ। अब ये वाला DIY आप अपने kitchen में यूज़ कर सकते हैं डेकोरेट करने के लिए, या फिर अपने रूम में भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर मेरे पास एक छोटा सा ना पड़ा था, तो मुझे लगा भाई अब इसका भी मैं यूज़ कर लेती हूँ, ऐसे ही पड़ी हैं चीज़ें, सबकी सब घर में पड़ी थी, तो मुझे ज़्यादा इधर उधर जाना नहीं पड़ा। तो अब हम इसको अच्छे से यहाँ पर स्टिक कर देंगे। मैं अपने घर पे ना ये छोटी-छोटी नेल्स हमेशा रखती हूँ, क्योंकि अगर मेरे को कभी, अ, दीवार में भी लगाना हो तो ये बुरी नहीं लगती देखने में। ऐसे ही मुझे अभी यहाँ पर बीच में ये चाहिए थी। अब मेरे पास ये मेरा one of the favourite stencil है, जो कि है ये लोटस स्टेंसिल। इसको भी मैं इन्हीं कलर से फिल कर दूँगी। अगर आप चाहें, एज I told you, आप थोड़ी सी कलाकारी अपनी भी दिखा सकते हैं, बट मुझे चाहिए था क्विक फिक्स, तो मुझे लगा ये अच्छे लगेंगे। And I was little spectacle कि ये कैसा लगेगा, बट ट्रस्ट मी आउटकम काफ़ी अच्छा था एंड ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे थे कलर। तो आप भी कुछ ऐसा कर सकते हैं। मेरे दिमाग में जस्ट ऐसे रेंडमली ये आइडिया आया and I was like why not to try it with waste. ये सारी चीज़ें वेस्ट पड़ी थी एंड I was कहीं से मैंने ये देखा नहीं, ये बस मुझे लगा कि चलो यार कुछ ऐसा बनाते हैं एंड I hope आपको अच्छा लगा हो, तो please do let me know. अब ये पुरानी चीज़ें कहीं ना कहीं तो हम भाई यूज़ करेंगे ही ना। अब आप इस टाइप से इसे देख सकते हैं। रात को I think ये काफ़ी अच्छा लगेगा एंड मुझे तो ये बहुत अच्छा लगा। आप अपनी बालकनी में हैंग कर सकते हैं, किसी रूम में हैंग कर सकते हैं, कॉर्नर में हैंग कर सकते हैं। अब ये मेरे पास जो स्टैंड है ना, ये दिया stand whatever you can say, पुराना पड़ा था। आपके पास जो भी पुरानी चीज़ हो, कुछ भी आप इस टाइप से लगा सकते हैं एंड कुछ भी स्टिक कर सकते हैं तो ब्यूटिफाइड। अब मेरे पास ये पुराना बॉक्स पड़ा था, तो मुझे लगा चलिए इसका भी स्नॉक स्नैक्स सॉरी स्नैक्स बॉक्स बनाते हैं। तो यहाँ पर मैं 22 ग्रे कलर यूज़ कर रही हूँ एंड इसको भी मैं स्प्रे पेंट कर रही हूँ। पहले मुझे लगा था मैं कुछ और करने वाली थी, तो इसलिए मैंने स्प्रे पेंट कर लिया था, बट बाद में मुझे कुछ और ही आइडिया आ गया। बट एनीवेयर देर आए दुरुस्त आए। एंड यहाँ पर ये काफ़ी अच्छी फिनिशिंग देता है। यहाँ पर मैं ये दोनों प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ, जैसे मैं यूज़ कर रही हूँ प्लीज़ आप देख लीजिएगा, क्योंकि ये भी मैं फ़र्स्ट टाइम करती हूँ। एंड यहाँ पर ये जो क्लिप है ना, ये फर्स्ट यहाँ पर मैंने पूरा का पूरा इसे ख़राब कर दिया था। I am so sorry, मैं ये चीज़ें पहली बार यूज़ कर रही हूँ, शायद दूसरी बार अ, बहुत अच्छे से फिनिशिंग नहीं आई तो मैंने अपना दूसरा पेपर <laughs> यूज़ किया। सो, यहाँ पर आपको क्या करना है कि, अ, इसको फर्स्ट ऑफ ऑल ना इसके अकॉर्डिंग आपको कट करना है, क्योंकि मैंने तो पहला पेपर पूरा का पूरा अपना ना ख़राब कर दिया। सो एनीवेज, जब आप कुछ चीज़ें करते हैं तभी आपको पता चलता है how to use them and, uh, जैसा कि आपको लगता है कि मैं बहुत सारी DIY करती हूँ, बट मुझे भी ना बहुत सारी प्रैक्टिस लगती है, मुझे भी कई चीज़ें पता नहीं होती, इसलिए मैं आपसे कुछ हाइड भी नहीं करती कि भाई ये तो बहुत परफेक्ट है। मेरा मन था पहले कि मैं ये वाला ना पार्ट डिलीट कर दूँ, but I was like it's okay, तभी तो सबको अच्छा लगेगा कि हाँ चलो हम भी ट्राई करते हैं। सो, इस टाइप से आपको इस पेपर को निकालना है एंड स्टिक करना है। देन उसके बाद वार्निश का कोट करना है and you are good to go. बहुत ही ईजी DIY है, बहुत ज़्यादा आपको कुछ करना नहीं होता, बट हाँ as I told you practice, practice makes a man perfect, तो वही मैं ट्राई कर रही हूँ। एंड आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आए थे प्लीज़ DIY ट्राई करिए, प्लीज़ DIY ट्राई करिए। एंड रजनी जी का स्पेशली मैसेज आया था कि प्लीज़ आप DIY करिए। एंड लीजिए रजनी जी, मैं आपके लिए स्पेशली आपके लिए ये DIY लेके आ गई हूँ, ऐसा नहीं है और सब आप सब के लिए लेके आई हूँ। आप प्लीज़ बताते रहिएगा कमेंट सेक्शन में कि आप क्या देखना चाहते हो। एंड मैं कम्युनिटी पोस्ट में पूछती रहती हूँ what you want to see. So या और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप मुझे अपनी राय देते हैं and you tell me what you want to see, तो मुझे इससे पता चलता है कि लोग एटला-, एटलास्ट देखना क्या चाहते हैं। एंड या अगर आपने अभी तक यहाँ तक ये वीडियो देख ली है तो थैंक यू सो मच। और अगर आप भी कोई हाउस वाइफ है या फिर घर पे बैठे रहते हैं तो डेफिनेटली आपका जो भी पैशन है ना ट्राई ज़रूर करिए। कुछ भी आता है आपको, चाहे सिलाई आती हो, चाहे बुनाई आती हो, या फिर आपको डांस का शौक़ हो, या फिर आपको फिटनेस से रिलेटेड कुछ पसंद हो, प्लीज़ ट्राई समथिंग और अदर। ये आपकी मेंटल हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है एंड आपको ना एक पॉजिटिव वाइब मिलती है। तो चलिए हो गया है हमारा एक छुटपुट सा एक DIY ready and I hope आपको ये पसंद आया हो। अगर पसंद आया तो please do let me know in comment section. इन सब में से कौन सा DIY आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया वो भी ज़रूर बताइएगा। एंड या see you super duper soon in my next video. Till then stay safe, stay happy and stay connected. And या अगर आप व्लॉग देखना चाहते हैं तो वो भी मुझे बताइएगा। Okay bye and take care.